Hello everybody, welcome to TecStudyAP. अगर आप एक बिगनर हैं और आपने Android ऐप बनाना सीखना जो है अभी स्टार्ट किया है तो आपको पता होना चाहिए कि Alert Dialog जो होता है वो क्या होता है और इसका यूज़ हम अपने ऐप में कैसे करते हैं, कैसे हम Alert Dialog को अपने ऐप में लगा सकते हैं और इसका हमें क्यों यूज़ करना चाहिए, सारी बातें इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो बने रहें हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले मैं आपको Alert Dialog दिखा देता हूँ किस तरीके का दिखता है। ये एक इमेज है Alert Dialog की, स्क्रीनशॉट, और इसके बारे में आपको कुछ मैं बता देना चाहता हूँ। मान लीजिए आप यूजर से कोई डिसीजन लेना चाहते हैं जो कि यस और नो में उसका रिस्पॉन्स अगर आप चाहते हैं you, user से, ठीक है, तो आप Alert Dialog ऐसे में आप लगा सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अगर आप यहाँ पर यस और नो की जगह ओके एंड कैंसिल बटन भी लगाना चाहते हैं तो वो भी आप लगा सकते हैं। स्क्रीन पर एक मैसेज यहाँ पर शो कर रहा है, do you want to close this application, और इसके बाद एक पॉजिटिव बटन है, एक नेगेटिव बटन है। पॉजिटिव बटन हमारा यस है, नेगेटिव बटन नो है। जैसे ही यूज़र अगर नो बटन पर नो बटन पर क्लिक करेगा तो हमारा ये डायलॉग बॉक्स है ये चला जाएगा, कैंसिल हो जाएगा और ऐप हमारा जो है वो क्लोज़ नहीं होना चाहिए। और अगर यूज़र यस बटन पर क्लिक करता है तो ऐप हमारा जो है वो क्लोज़ हो जाना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे में हमको ये इस तरीके का Alert Dialog बनाने के लिए क्या करना होगा, Alert Dialog बनाने के लिए Alert Dialog बिल्डर का एक ऑब्जेक्ट बनाना पड़ता है। ये क्लास होती है हमारी, बिल्डर जो होती है वो इनर क्लास होती है Alert Dialog क्लास की, ठीक है। तो उसका हमें ऑब्जेक्ट बनाना पड़ता है। ऑब्जेक्ट बनाने के बाद ही हम Alert Dialog को बना सकते हैं। तो चलते हैं, सबसे पहले हम Android Studio ओपन करते हैं। यहाँ पर मैंने Android Studio ओपन कर लिया है। प्रोजेक्ट मैंने ऑलरेडी क्रिएट करके रखा हुआ है। आ जाएंगे रिसोर्सेज पर, लेआउट पर, activity main dot X M L हमारी लेआउट फाइल ओपन हो गई है।
यहाँ पर हम सबसे पहले तो एक बटन बनाएंगे। तो बटन बनाने के लिए हम यहाँ पर लिखेंगे बटन और इसका विड्थ हम दे देंगे रैप कंटेंट और हाइट इसका दे देंगे रैप कंटेंट। टेक्स्ट दे देंगे यहाँ पर हम इसको शो Alert Dialog और आईडी इसकी देंगे यहाँ पर हम शो अलर्ट आईडी। अभी आप यहाँ पर देख रहे होंगे हमने यहाँ पर लिखा हुआ है आ, सारे के सारे लेटर हमने कैपिटल में नहीं लिखा हुआ है, फिर भी यहाँ पर सारे के सारे लेटर जो है बटन पर कैपिटल में शो कर रहे हैं। हमने यहाँ पर शो का एस कैपिटल लिखा हुआ है, अलर्ट का ए कैपिटल लिखा हुआ है और डायलॉग का डी कैपिटल लिखा हुआ है केवल, बट यहाँ पर सारे के सारे लेटर जो है कैपिटल में हैं। तो इसको फिक्स करने के लिए हम एक एट्रीब्यूट लिखते हैं जो कि है टेक्स्ट ऑल कैप्स और इसमें वैल्यू देते हैं हम, इसकी वैल्यू हम देंगे फॉल्स। ओके, तो इतना करने के बाद हम आ जाएंगे। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसा हमने लिखा हुआ है बिल्कुल वैसा यहाँ पर शो कर रहा है। तो डिज़ाइन टैब पर आते हैं। डिज़ाइन टैब पर आने के बाद इसको राइट से कंस्ट्रेंट करेंगे, लेफ़्ट से कंस्ट्रेंट करेंगे, इसको बॉटम से कंस्ट्रेंट करेंगे और इसको टॉप से भी कंस्ट्रेंट कर लेंगे। इतना करने के बाद हम आ जाएंगे Java एक्टिविटी पर, Java क्लास पर, ठीक है, मेन एक्टिविटी डॉट Java जो हमारी क्लास होती है, यहाँ पर आ जाएंगे। सबसे पहले हम एक बटन का वेरिएबल बनाएंगे, शो बटन, ठीक है, शो बटन मैंने इसका नाम दे दिया है। यहाँ पर हमें बोल रहा है अल्ट इंटर प्रेस करने के लिए, तो अल्ट इंटर यहाँ पर प्रेस करेंगे तो इंपोर्ट हो चुका है हमारी ये जो विजिट डॉट बटन की लाइब्रेरी होती है वो इंपोर्ट हो चुकी है। अब आ जाएंगे यहाँ पर, यहाँ पर टर्मिनेट करने के लिए सेमी कॉलन लगाएंगे। अब हमें इंस्टेंस क्रिएट करना होगा, तो उसके लिखेंगे शो equal find view by ID R dot I D dot show alert I D. यहाँ पर मैंने आईडी दिया था, आप देख सकते हैं ये आईडी मैंने दिया था, तो ये यहाँ पर आईडी यहाँ पर पास करेंगे और इसको यहाँ पर टर्मिनेट करेंगे सेमी कॉलन लगा करके। आगे बढ़ते हैं, शो अलर्ट बटन पर हम क्लिक इवेंट का एक क्लिक इवेंट यहाँ पर यूज़ करेंगे। यूजर अगर बटन पर क्लिक करता है तो क्या चीज़ परफॉर्म हो, क्या काम आप करवाना चाहते हैं बटन के क्लिक पर, तो वो चीज़ यहाँ पर लिखेंगे हम। Set on click listener, new on click listener. अब हमें यहाँ पर एक जनरेट होकर के ऑटोमेटिकली मेथड आ चुका है, ऑन क्लिक मेथड। इसके अंदर हमें Alert Dialog शो करना है, तो हम लिखेंगे Alert Dialog डॉट बिल्डर और ऑब्जेक्ट का नाम यहाँ पर लिखेंगे builder equal new alert dialog. और यहाँ पर हम कॉन्टेक्स्ट पास करेंगे तो कॉन्टेक्स्ट हमारा हो जाएगा मेन एक्टिविटी डॉट दिस. ठीक है, इतना करने के बाद हम बिल्डर, ये बिल्डर जो ऑब्जेक्ट का नाम है यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद हम dot set title, dialog box में आप क्या टाइटल शो करना चाहते हैं वो यहाँ पर लिखेंगे। तो मैं यहाँ पर क्लोज ऐप जो है लिख देता हूँ। आगे बढ़ते हैं, बिल्डर डॉट सेट मैसेज, आप क्या मैसेज स्क्रीन पर देना चाहते हैं Alert Dialog के अंदर, तो वो यहाँ पर लिखेंगे। तो मैं यहाँ पर दे देता हूँ are you sure want to close this application. ठीक है, टर्मिनेट करेंगे यहाँ पर। यहाँ पर अब हम सेट आइकन कर लेंगे, आइकन सेट कर लेंगे। उसके लिए हम सेट आइकन लिखेंगे। और ड्राइबल में आप कोई कस्टम इमेज भी यूज कर सकते हैं, आप इंटरनेट से डाउनलोड करके इमेज यहाँ पर डाल सकते हैं। कॉपी करके यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे और पेस्ट करेंगे तो यहाँ पर इमेज जो है आ जाएगी। यहाँ पर हम आर डॉट ड्राइबल, और मैं ये पहले से इमेज इसमें है तो मैं इसको यूज़ कर लेता हूँ और यहाँ पर इसको टर्मिनेट कर देंगे। अब हमें चाहिए पॉजिटिव और नेगेटिव बटन, तो उससे पहले मैं यहाँ पर एक चीज़ और यहाँ पर ऐड कर देता हूँ, बिल्डर डॉट सेट कैंसिलेबल, और कैंसिलेबल को मैं कर देता हूँ ट्रू। ये जो लाइन है इसके बारे में आपको मैं बाद में बताऊंगा, जब हमारा ऐप जो है रन करना स्टार्ट हो जाएगा तब मैं आपको ये जिस ये लाइन जो है इसके बारे में आपको बताऊंगा। आगे बढ़ते हैं, builder dot set positive button यहाँ पर मैं लिखूँगा, पॉजिटिव बटन हमारा हो जाएगा यस, यहाँ पर कॉमा देंगे, इसके बाद न्यू डायलॉग इंटरफेस और इसके बाद जो है new dialog interface dot on click listener method जो है लिखेंगे। और आपका ये जो ऑटोमेटिकली जनरेट होकर के ये मेथड जो है ऑन क्लिक मेथड अगर नहीं आता है तो आप रेड कलर का अंडरलाइन करके यहाँ पर एक एरर शो करेगा, आप वहाँ पर राइट क्लिक करेंगे और इम्प्लीमेंट मेथड्स आपको एक ऊपर ऑप्शन मिलेगा इम्प्लीमेंट मेथड्स करके, तो आप वहाँ से इम्प्लीमेंट कर देंगे तो ये ऑन क्लिक मेथड जो है ये आपका आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पर इसको टर्मिनेट करेंगे और यहाँ पर हमें क्या करना होगा, अगर मान लीजिए यूजर के स्क्रीन पर ये मैसेज शो कर रहा है are you sure want to close this application, और यूजर ने येस बटन पर क्लिक किया, तो ऐसे में क्या होना चाहिए। तो यहाँ पर हम फिनिश मेथड को कॉल करेंगे। फिनिश मेथड क्या करेगा, ऐप को हमारे फिनिश कर देगा, ऐप को हमारे क्लोज कर देगा। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। अब हम बना लेते हैं नेगेटिव बटन। तो उसके लिखे उसके लिए लिखेंगे ऑब्जेक्ट का नाम, उसके बाद डॉट सेट नेगेटिव बटन, और यहाँ पर नेगेटिव बटन में हम नो कर देंगे, कॉमा न्यू डायलॉग इंटरफेस, फिर से वही चीज़ है यहाँ पर ऑन क्लिक लिसनर, और ये मेथड जो है ऑटोमेटिकली आ, आ जाएगा। अगर नहीं आएगा तो आपको पहले मैंने बता दिया है क्या करना होगा, आपको इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा, तो आप वैसे कर सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हमें डायलॉग, इस डायलॉग को लिखना पड़ेगा पहले, तो dialog dot cancel, cancel method को हमने यहाँ पर इसलिए कॉल किया है कि अगर मान लीजिए कि यूज़र जो है नो बटन पर क्लिक करता है, तो ऐसे में हमारा जो है ऐप क्लोज़ नहीं होना चाहिए, ऐप जो है क्लोज़ नहीं होना चाहिए, हमारा जो डायलॉग है वो कैंसिल हो जाना चाहिए और ऐप जो है हमारा चलता रहना चाहिए। ठीक है, इसके बाद आते हैं नीचे, यहाँ पर हमें Alert Dialog का एक ऑब्जेक्टिव बनाना पड़ेगा, तो मैं उसके लिए लिख लेता हूँ alert dialog, alert dialog equal new, sorry यहाँ पर न्यू नहीं होगा, यहाँ पे बिल्डर डॉट क्रिएट मेथड को कॉल करेंगे। क्रिएट मेथड इसलिए कॉल करेंगे कि जो हमारा बिल्डर है उसको हमें यहाँ पर क्रिएट करना होगा, और उसके बाद जो है Alert Dialog को शो करना होगा, तो उसके लिए शो मेथड को कॉल करेंगे। तो ऑब्जेक्ट का नाम लिखेंगे यहाँ पर, इसके बाद शो मेथड को कॉल करेंगे। ठीक है, इतना करने के बाद ऐप जो हमारा रेडी हो चुका है, इसको करना है रन, और रन करने के बाद देखते हैं ऐप हमारा अच्छे से वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। सबसे पहले तो हमें यहाँ पर नो डिवाइस लिखा हुआ शो कर रहा है, तो मैं अपना फ़ोन कर लेता हूँ कनेक्ट, उसके बाद मैं करता हूँ रन।
तो ऐप हमारा हो चुका है लॉन्च, चलते हैं देखते हैं। ये देखिए हमने एक बटन यहाँ पर लगाया हुआ था, वो यहाँ पर शो कर रहा है। क्लिक करते हैं इस पर तो ये देखिए यहाँ पर तो इमेज आ रही है जो हमने इमेज यहाँ पर लगाया था ड्रॉएबल में। ये इमेज जो है वो जो यहाँ पर है शो कर रही है, ठीक है। इसके बाद क्लोज ऐप टाइटल हमने लिखा था, ये टाइटल यहाँ पर आ रहा है और ये मैसेज जो है are you sure want to close this application, वो यहाँ पर शो कर रहा है। साथ ही दो, दो बटन है, यस बटन और नो बटन। तो मैं अभी यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ नो बटन पर। अभी मैं यहाँ पर नो बटन पर क्लिक करता हूँ तो देखिए डायलॉग बॉक्स जो है हमारा वो कैंसिल हो चुका है, चला गया है और ऐप जो है हमारा ऐप अभी बंद नहीं हुआ है, ऐप जो हमारा चल रहा है। अभी हम यहाँ पर क्लिक करते हैं दोबारा से और स्क्रीन पर कहीं पर भी मैं क्लिक करता हूँ तब भी देखिए हमारा डायलॉग बॉक्स जो है वो चला जाता है। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ कि हमने यहाँ पर सेट कैंसिलेबल को ट्रू किया हुआ है, ठीक है। अगर आप सेट कैंसिलेबल को यहाँ पर फॉल्स करते हैं तो आपका जो डायलॉग बॉक्स ओपन होकर के आएगा और आप स्क्रीन पर कहीं पर भी अगर क्लिक करेंगे, डायलॉग बॉक्स के बाहर अगर कहीं पर भी क्लिक करेंगे तो आपका ये जो डायलॉग बॉक्स है वो डिसअपियर नहीं होगा, ये जाएगा नहीं, ठीक है। ये बना का बना रहेगा स्क्रीन पर, ठीक है, ऐसे ही आपको दिखता रहेगा, कैंसिल नहीं होगा, ठीक है। तो अभी हम क्लिक करते हैं यस बटन पर, टेस्ट करते हैं कि हमारा यस बटन काम कर रहा है कि नहीं। ये देखिए ऐप हमारा हो गया क्लोज़, मतलब कि हमारा जो यस बटन है वो भी काम कर रहा है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और हाँ, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।